नमस्कार मैं हूँ प्रग्या 1330 खबरों में आपका स्वागत है चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को भारत सिरकार के सूचना इवं प्रसारन मंत्राले ने कई भारती और पाकस्तानी यूटूब नियूस चैनलों को भारत की राष्टिय सुरक्षा विदेश संबंधो और सारवजनिक विवस्था से संबंदे दुस्प्रचार फैलाने के लिए ब्लॉक किया है जिन में साथ भारती है और एक पाकस्तान स्थित यूटूब चैनल है इन्हें आईटी नियम 2021 के तहट ब्लॉक किया गया है इससे पेले 25 सप्रेल 2022 को 16 यूटूब चैनलों को ब्लॉक किया गया था पुर्णिया के धमदाहा से विदायक लेसी सिंग को मंत्री बनाया गया डॉपॉली के जेडियू विदायक वीमा भारती ने उनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया है विमा भारती ने लेसी सिंग पर वसूली और मर्डर कराने का गंभीर आरोफ लगाया है इस पर सीमी 30 ने कहा मैंने उनको भी 2014 और 2019 में मौका दिया था और इस बार भी दिया यह संभव नहीं है कि पार्टी में जितने लोग हैं वो सभी मंत्री बने मुझे आश्चर हुआ है कि इस तरह से कौन बोलता है रेलवे ने बुलिट ट्रेन को लेकर जानकारी दी है कि इस हाई रेल प्रोजेक्ट के लिए जमीन अधिगरहन का काम लगभग 98.38 पूरा हो चुका है बता दे कि इस पूरी हाई स्पीड रेल परियोजना की दूरी 508.17 किलो मीटर की है इस रेल रूट में गुजरात का वल या ओपी छेतर से गिरफतार किया है बता दे कि राजनतिवारी पर 25,000 का इनाम भी रखा गया था बाहुवली राजनतिवारी वर्ज 2005 में पुर्वी चमपरंजेले के गोविंद गंस विधान सभा से निर्दलिय लड़ा था और जीत भी गया था जमो कस्मीर में मद्दान को लेकर चुनाव आयोग ने बुदवार को कहा है कि मद्दाता सुची में यदि गैरस्थानिये लोग अपना नाम दर्ज करा लेते हैं तो उन्हें वोटिंग करने का अधिकार होगा इस पर महभूव मुफ्ती ने कहा कि जमो कश्मीर में बारी ल करूंगा और नितीज कुमार साथ जन्मों में भी देश के प्रधान मंत्री नहीं बन सकते हैं केंद्रिये मंतरी बनने के सवाल पर कहा की नितीज कुमार जूट बोल रहे हैं उनकी सहमती से ही मंत्री बने थे यह बात ललन सिंग भी जानते हैं उत्तर प्रदेश के बाहु वली निता, मुक्तार अंसारी के दिल्ले और उत्तर प्रदेश के ग्यारेट ठिकानों पर ईडी की कारवाई चल रही है। कुर्सी पर बैठने का हक नहीं है। उन्होंने कहा मैं आरोप लगाता हूँ और इसकी जांच होनी चाहिए। सपत ग्रहन वाले दिन राजभवन में सारे अप्राधी मौजूद थे। सारवजनिक छेत्र में कॉंट्रैक्ट विवस्था लाना है। बिहार सरसर्टवी प्राडंभिक परिक्षा के लिए आवेदन किये 6 लाग से अधिक उमिद्वारों का परिक्षा की तीथी की घोषना को लेकर चल रहा इंतजारा समाप्त हो जाएगा। के नए अध्यक्ष तारिक का एलान आज कर सकते हैं। एसिया के सबसे अमीर इंशान और अडानी समो के चेर्मैन गौतम अडानी श्रीलंका में बड़ा निवेश करने जा रहे हैं। श्रीलंका के उर्जा मंत्री और बिजली मंत्री कंजना विजेस्तिकारा ने बुद्वार को सोचल मीडिया के माध्यम से ये जानकारी सांचा की है। अडानी ग्रीन एनरजी को मननार में 286 मेगावाट और पुर्णरी में 234 मेगावाट की दो पवन परियोजनाओं के लिए सुरवाती मंजूरी दे दी गई है। और उसने मुझे डांटा भी है। दोबारा के एरिट के बाद जब अनुराग और मैं लडे तो उन्होंने कहा तुम मेरे साथ काम क्यों करते हो। अगर आप स्टार बनना चाहते हैं तो जाइए और रोहित सेटी के साथ काम कीजिए। लेकिन हर किसी का फॉर्मूला एक जैसा नहीं होता। मैं स्टार्डम के लिए एक अलग रास्ता अपनाना चाहती हूँ। टीम इंडिया के पुर्व कप्तान विराट कोली ने आज ही के दिन 14 साल पहले अपना इंटरनेशनल क्रिकेट में डेव्यू किया था। विराट कोली ने भारत के लिए अब तक 102 टेस्ट मैच में 8,074 रन और 262 वंडे मैचों में 12,344 रन बनाये हैं। वही निनान में टीम इंटरनेशनल मैचों में कोली ने 3,308 रन बनाये हैं। दिल्ली हाई कोट ने भाजपनेता साहनवाज हुशान के खिलाब 2018 के बारतकार के मामले में FIR दर्श करने का आदेश दिया है। जिसके बार साहनवाज ने सुप्रेम कोर्ट का दर्वाजा खटखटाया। साहनवाज के अपील पर भारत के मुख्य ने आए धीस एनवीर रमना ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट अगले सब्ताह मामले की सुनवाई करेगा। BCCI ने पिछले मही ने अहमदाबाद में ग्रूप D यानी महिला और जूनियर मैचों में अमपाइरिंग करने के लिए परिक्षा का आयोजन किया था। इसमें 140 अभ्यार्थियों में से केवल 3 ही पास हो पाए, परिक्षा को पास करने के लिए 200 में से 90 अंक लाने थे। विचार कर रही है और इस पर विचार जानने के लिए एक पैनल का गठन करेगी। कोई आम इमारत नहीं है, बलकि इनफ्लैटेबल टेंट से तयार किया गया थेटर है जिस पर बाहर के खड़ाब मौसम का कोई असर नहीं होता। और अब लद्दाक में लोगों को मनुरंजन का एक नया जरिया मिल गया है, एक साथ 140 लोग इस सिनेमा हॉन में फिल्म देख सकते हैं और टिकेट की कीमत 200 से 250 रुपे के बीच है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की अगले हफते मोहाले में हूमी भावा कैंसर अस्पताल एवं अनुसंधान केंद्र का उद्गाटन करने के लिए पंजाब की यात्रा करने की संभावना है। चंदरकान पंडित अपने सफल कोचिंग के लिए पूरे भारत में चर्चित व्यक्ती हैं अब IPL का टीम कोलकाता नाइट राइडर्स का मुख्य कोच निउप्त किया गया है। इसी के साथ ऐसा पहली बार हुआ जब वो टॉप लेवल क्रिकेट के कोच होंगे। इससे पहले वो रंजी में ही बतौर कोच नजर आते थें। दुनिया के इस सबसे प्रदूसी सहरों की सूची में भारत के दो शहरों का नाम सबसे उपर है। दिल्ली और कॉलकाता दोनों सहर पूरी दुनिया में सबसे अधिक प्रदूसी थें। इसी के साथ मुंबई चौदवी रैंक पर है। इन दीनों सहर के लोग PM 2.5 के अस्तर पर संपर्क में हैं जो वैस्विक ओसस से बहुत अधिक है। मानगो उल्डी थाना के पास Bank of India में 4 दकैतों ने आज 11 बजे लूट की घटना को अंजाम दिया गराकों ने बताया कि दकैती ने खुद को CBI अफसर बता कर सबसे पहले तो बैंक में मौजू सभी गराकों और करमचारियों का फोन जमा कर लिया। इसके बाद कैस काउंटर के ये एक DIG और एक कमांटर का दबादला भी कर दिया गया है। मादि प्रदेश में कॉंग्रिस के कदावर नेत और पुल सीम कमलनाथ की घेरा बंदी को लेकर बीजेपी ने चुनाओ से पहले अपना नया अक्शन प्लान तयार करते वे मंत्री गिरास सिंग को छिंदवारा क प्रभारी बना कर सबको चौका दिया है। तीन दिन में गिरास्तिक। छिंदवारा सियासत को अपने पैमाने में उतार कर जेपी नड़्डा को रिपोर्ट सौपेंगे जिसके बाद छिंदवारा को कॉंग्रिस मुफ्त करने के लिए फॉर्मूला तै होगा। बैंकिंग सिस्टम में लिक्विडिटी कम होने के कारण चाहतर बैंक डिपोजिट को बढ़ावा देने के लिए अपनी डिपोजिट दरों में बरहोतरी कर रहे हैं। ताकि बरते क्रेडिट ओफटेक का समर्थन किया जा सके। देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक भारतिय स्टेट बैंक ने 113 दिनों में 210 दिनों के बीच में चौर होने वाले टर्म डिपोजिट पर अपने डिपोजिट दर को 4.40 फीजदी से बढ़ा कर 4.55 फीजदी कर दिया है। पंजाबी सिंगर और कॉंग्रिस नेता सिद्धू मुसे वाला केस में 4 सीट फाइल कर दी गई ह चार सीट में 15 लोगों के नाम शामिल किये गया है। लौरेंस विश्णो और विश्णो भगवान पूरिया को हत्या का मास्टर माइंड बनाया गया है। इस और दूइंग बिजनिस के लिए उन्होंने जम कर तारीफ की है। आप अपने जवाब हमें हमारे कमेंशेक्शन बॉक्स में लिख कर दे सकते हैं। आज के लिए इतना ही धन्यवाद।